नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। आज मैं आपके लिए polity का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक लोकसभा, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि इस टॉपिक से हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बताया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद इक्यासी। संविधान का जो फ्रेंड्स अनुच्छेद इक्यासी है, इसमें लोकसभा के बारे में बताया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, धन विधेयक को केवल कहाँ पेश किया जाता है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, लोकसभा में। लोकसभा में फ्रेंड्स धन विधेयक को केवल पास किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, किसी विधेयक को धन विधेयक कौन घोषित कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, लोकसभा के जो अध्यक्ष होते हैं फ्रेंड्स, केवल वही ये घोषित कर सकते हैं कि कोई भी जो धन विधेयक, कोई भी जो विधेयक है वो धन विधेयक है या नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक के बारे में बताया गया है? धन विधेयक को हम मनी बिल भी बोलते हैं। तो सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 110। संविधान का जो फ्रेंड्स अनुच्छेद 110 है, इसमें धन विधेयक के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, लोकसभा उपाध्यक्ष को। लोकसभा अध्यक्ष जो होते हैं फ्रेंड्स, ये अपना त्यागपत्र लोकसभा उपाध्यक्ष को दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए, लोकसभा अध्यक्ष को। लोकसभा अध्यक्ष को फ्रेंड्स अपना त्यागपत्र दे सकते हैं लोकसभा उपाध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा अध्यक्ष का चयन कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, लोकसभा सदस्य। लोकसभा सदस्य जो होते हैं फ्रेंड्स, ये लोकसभा अध्यक्ष का चयन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा सदस्य बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन ई, उपयुक्त सभी, यानी कि न्यूनतम आयु चाहिए 25 वर्ष की, भारतीय नागरिक होना चाहिए, किसी भी लाभ के पद पर ना हो, मानसिक तौर पर ठीक हो। फ्रेंड्स, ये सभी योग्यता चाहिए लोकसभा सदस्य बनने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में किसी विधेयक को धन विधेयक कौन घोषित कर सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, लोकसभा के जो उपाध्यक्ष होते हैं वो लोकसभा के अध्यक्ष की अनुपस्थिति में किसी भी विधेयक को धन विधेयक घोषित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा में आरक्षण से संबंधित है? सही आंसर है ऑप्शन ए, अनुच्छेद 330। संविधान का जो अनुच्छेद 330 है फ्रेंड्स, ये लोकसभा में आरक्षण से संबंधित है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि ये जो टॉपिक मैं आपके लेकर आया हूँ polity का, उसका नाम है लोकसभा। जितने भी क्वेश्चन फ्रेंड्स बन सकते थे लोकसभा से, मैंने सारे क्वेश्चन इस वीडियो में इंक्लूड कर दिए हैं। पिछले साल के क्वेश्चन भी मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की फ्रेंड तैयारी कर रहे हो, चाहे upsc की तैयारी कर रहे हो, चाहे स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, चाहे ssc की तैयारी कर रहे हो, railway की, पुलिस की, पटवारी की, डिफेंस एग्जाम की, हर एग्जाम के लिए फ्रेंड्स ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के अन्य नाम क्या हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। निम्न सदन, अस्थायी सदन, लोकप्रिय सदन, ये तीनों सदन जो हैं फ्रेंड्स, ये तीनों नाम जो हैं लोकसभा के अन्य हैं नाम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में कितने वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, एक वर्ष के लिए। राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा का जो कार्यकाल है फ्रेंड्स, उसे एक बार में एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी, छह वर्ष। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा फ्रेंड्स लोकसभा का जो कार्यकाल था उसे पाँच वर्ष से बढ़ाकर छह वर्ष कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर कितना कर दिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, पाँच वर्ष। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा फ्रेंड्स लोकसभा का जो कार्यकाल था उसे छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष कर दिया गया। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है फ्रेंड्स, क्वेश्चन की क्वालिटी पसंद आ रही है, वीडियो को फ्रेंड्स लाइक जरूर करिएगा, कम से कम अपने दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। और फ्रेंड्स आज की वीडियो का जो हमने लाइक का टारगेट रखा है वो रखा हुआ है एक लाख लाइक का टारगेट। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिन के लिए रोक सकता है? सही आंसर है ऑप्शन डी, चौदह दिन के लिए। धन विधेयक को फ्रेंड्स राज्यसभा जो होता है वो अधिकतम चौदह दिन के लिए रोक सकता है। अगर फ्रेंड्स अगर चौदह दिन के बाद ये जो विधेयक धन विधेयक होता है ये अपने आप ही पारित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सदन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित निर्वाचित सदन है? सही आंसर है ऑप्शन बी, लोकसभा। लोकसभा जो सदन है फ्रेंड्स ये जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कौन सा सदन भारत में जनता का प्रतिनिधित्व करता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी, लोकसभा। लोकसभा जो है फ्रेंड्स ये भारत में जनता का प्रतिनिधित्व करता है।
और फ्रेंड्स यहाँ पे जो मैंने आपको दो क्वेश्चंस करवाए थे ना कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से छः वर्ष कर दिया गया। आपसे फ्रेंड्स ये एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से बढ़ाकर छः वर्ष किया गया। आपका आंसर होगा बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। और फ्रेंड्स जैसे मैंने आपको यहाँ पे ये करवाया था कि जो चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर था, इसके द्वारा लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से पाँच वर्ष कर दिया गया। आपसे पूछेंगे कि किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर पाँच वर्ष किया गया। आपका आंसर होगा चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर। फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है राज्य की, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 530। वर्तमान में फ्रेंड्स लोकसभा में 530 सदस्य ऐसे होते हैं जिनको जो कि राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन सी पाँच सौ बावन। पाँच सौ बावन फ्रेंड्स लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में वर्तमान सदस्य की संख्या कितनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए 545। लोकसभा में फ्रेंड्स वर्तमान सदस्यों की संख्या है 545। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 76 क्वेश्चन, 78 क्वेश्चन करवाने वाला हूं। फ्रेंड्स जब आपके ये 78 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे, सभी क्वेश्चन मैं आपको एक बार रिवीजन भी करवाऊंगा ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएं और याद भी हो जाएं। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो सच में पसंद आ रही है फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, ये लाइक ही है जो मुझे मोटिवेट करता है अगली वीडियो के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई? सही आंसर इसका ऑप्शन ए इकतीसवां संविधान संशोधन द्वारा। इकतीसवां संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा के जो सदस्य थे इनकी संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष की जनगणना के आधार पर है? सही आंसर है ऑप्शन डी उन्नीस सौ इकहत्तर। संविधान का अनुच्छेद बयासी के अनुसार फ्रेंड्स लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन 1971 वर्ष की जनगणना के अनुसार है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन सन 1971 की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? सही आंसर है ऑप्शन डी 2026 तक। लोकसभा में फ्रेंड लोकसभा में राज्यवार सीटों की आवंटन 1971 की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण फ्रेंड्स 2026 तक यथावत रहेगा। काफी बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है।
लोकसभा को किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? सही आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रपति के द्वारा। राष्ट्रपति के द्वारा प्रधानमंत्री की सलाह पर लोकसभा को भंग किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में दो एंग्लो भारतीय सदस्यों को कौन मनोनीत करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, भारत के राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं फ्रेंड्स, ये लोकसभा में दो एंग्लो भारतीय सदस्यों को मनोनीत करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति एंग्लो भारत समुदाय का प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए अधिक से अधिक दो सदस्य मनोनीत कर सकता है? सही आंसर है अनुच्छेद 331। अनुच्छेद 331 के अनुसार फ्रेंड्स राष्ट्रपति जो होते हैं ये आंग्ल भारतीय समुदाय को प्रतिनिधित्व प्रदान करने वाले अधिक से अधिक दो सदस्य मनोनीत कर सकते हैं। काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन बी 25 वर्ष। लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए फ्रेंड्स किसी भी व्यक्ति की जो न्यूनतम आयु होनी चाहिए वो 25 वर्ष होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र होने चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन बी दो। एक वर्ष में फ्रेंड्स लोकसभा के कम से कम दो सत्र होने चाहिए। ये भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? सही आंसर है ऑप्शन बी लद्दाख। क्षेत्रफल की दृष्टि से फ्रेंड्स सबसे बड़ा लोक निर्वाचन क्षेत्र है लद्दाख, जो कि फ्रेंड्स आज की डेट में केंद्र शासित प्रदेश बन गया है भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन डी जीवी मावलंकर, यानी कि गणेश वासुदेव मावलंकर जो थे ये प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे भारत के। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा की अवधि क्या थी? सही आंसर है ऑप्शन ए 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर फ्रेंड्स 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक। प्रथम लोकसभा की अवधि थी फ्रेंड्स 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक, यह आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की लोकसभा व राज्यसभा के में सर्वाधिक सीटें हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य जो है भारत का फ्रेंड्स, इस राज्य की लोकसभा व राज्यसभा में सर्वाधिक सीटें हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, संसद के किस सदन में सभी सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा किया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन बी लोकसभा में। संसद में का जो है लोकसभा होता है, इसमें सभी सदस्यों का जो निर्वाचन होता है फ्रेंड्स ये जनता के द्वारा किया जाता है।
फ्रेंड्स के बाद जो मैं आपको रिवीजन करवा रहा हूँ, रिवीजन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और फ्रेंड्स मैं आपको एक गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि जल्दी फ्रेंड्स हमारी gk की बुक लॉन्च होने वाली है। अगर फ्रेंड्स आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, हमारी बुक जो होगी जिसका नाम होगा रवि gk, रवि gk के नाम से बुक लॉन्च हो गई फ्रेंड्स, ये हर एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। और फ्रेंड्स आपको मैं इतनी शॉर्ट ही देता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन इसमें हमने लिए हैं बिल्कुल सिलेक्टेड लिए हैं और एग्जाम में फ्रेंड्स आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे हमारी बुक से। तो फ्रेंड्स ये बुक जल्दी लॉन्च हो जाएगी, लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या आप अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का सचिवालय किसके नियंत्रण में होता है? सही आंसर है ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष के। लोकसभा का जो सचिवालय होता है फ्रेंड्स वो लोकसभा अध्यक्ष के नियंत्रण में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? सही आंसर है ऑप्शन बी जीवी मावलंकर। जीवी मावलंकर प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? सही आंसर है ऑप्शन डी मीरा कुमार। मीरा कुमार जो थी फ्रेंड्स ये लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए 500। मूल संविधान में फ्रेंड्स लोकसभा सदस्यों की जो संख्या निर्धारित की गई है वो की गई है 500। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकतीसवें संविधान संशोधन 1973 के द्वारा लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से कितनी कर दी गई? सही आंसर है इसका ऑप्शन डी 545। इकतीसवें संविधान संशोधन 1973 के द्वारा फ्रेंड्स लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई। आपसे एग्जाम में फ्रेंड्स ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि किस संविधान संशोधन के द्वारा लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 की गई? आंसर होगा इकतीसवां संविधान संशोधन 1973। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव कहाँ लाया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए लोकसभा। सरकार के खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव होता है ये लोकसभा में लाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी लोकसभा के। लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं फ्रेंड्स मंत्रिपरिषद, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा चुनाव किस पद्धति से कराया जाता है? सही आंसर है ऑप्शन ए प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा। लोकसभा चुनाव जो होते हैं फ्रेंड्स ये प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा, प्रत्यक्ष मतदान पद्धति के द्वारा करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कई बार, लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित होती हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन सी राज्यों की जनसंख्या के आधार पर। लोकसभा के, लोकसभा में फ्रेंड्स राज्यों की जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? सही आंसर है ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष को। लोकसभा अध्यक्ष को फ्रेंड्स लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का नेता कौन होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री जो होते हैं फ्रेंड्स ये लोकसभा का नेता होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के लोकसभा अध्यक्ष किस देश के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी इंग्लैंड। भारत के लोकसभा अध्यक्ष फ्रेंड्स इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करते हैं? फ्रेंड्स ये क्वेश्चन ये है कि अगर लोकसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के जो उपाध्यक्ष हैं अगर दोनों अनुपस्थित हों तो लोकसभा की अध्यक्षता कौन करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी लोकसभा का वरिष्ठतम सदस्य। ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है? सही आंसर है ऑप्शन सी बलराम जाखड़। बलराम जाखड़ जो लोकसभा अध्यक्ष थे फ्रेंड्स इनका कार्यकाल सबसे लंबा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के सदस्यों की निरुपयोगिता के संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा के सदस्यों की निरुपयोगिता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय फ्रेंड्स लोकसभा अध्यक्ष करते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? सही आंसर है option C pro tem speaker. Pro tem speaker जो होते हैं फ्रेंड, प्रोटेम स्पीकर अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी भारत के राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं फ्रेंड्स ये प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति करते हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्य की सदस्यता समाप्त हो जाती है? सही आंसर है ऑप्शन बी दो महीने। दो महीने तक अनुपस्थित रहने पर फ्रेंड्स लोकसभा के सदस्य की जो सदस्यता होती है वो समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन नियुक्त करता है? सही आंसर है ऑप्शन बी राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं भारत के फ्रेंड्स ये लोकसभा के जो अस्थायी अध्यक्ष होते हैं इनकी नियुक्ति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एग्जाम में कई बार पूछा गया है, निर्णायक मत देने का अधिकार किसे है? सही आंसर है ऑप्शन डी लोकसभा अध्यक्ष के पास। लोकसभा अध्यक्ष के पास फ्रेंड्स निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम लोकसभा का गठन कब किया गया? सही आंसर है ऑप्शन सी 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को फ्रेंड्स भारत में प्रथम लोकसभा का गठन किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार कब किया गया था? सही आंसर इसका ऑप्शन डी 1972 में। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण फ्रेंड्स पहली बार 1972 में किया गया था।
अगला क्वेश्चन है हमारा, संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति का प्रावधान करता है? सही आंसर इसका ऑप्शन सी अनुच्छेद तिरानवे। संविधान का जो फ्रेंड्स अनुच्छेद तिरानवे है ये लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति का प्रावधान करता है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, लोकसभा में राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? सही आंसर है ऑप्शन बी 530। लोकसभा में फ्रेंड्स राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से अधिकतम 530 सदस्य हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में संघीय क्षेत्रों से अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी 20। लोकसभा में फ्रेंड्स संघीय क्षेत्रों से अधिकतम 20 सदस्य हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में 28 राज्यों से कितने सदस्य लोकसभा में निर्वाचित हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए 524। वर्तमान में 28 राज्यों से 524 सदस्य लोकसभा में निर्वाचित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में 8 केंद्र शासित प्रदेश से कितने सदस्य लोकसभा में निर्वाचित हैं? सही आंसर है ऑप्शन ए 19। वर्तमान में 8 केंद्र शासित प्रदेश है फ्रेंड्स 19 सदस्य लोकसभा में निर्वाचित हैं, ये भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य जो है फ्रेंड्स ये लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के सर्वाधिक प्रतिनिधि को, को निर्वाचित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का डैश से कम मत प्राप्त हो। सही आंसर है ऑप्शन ए एक बटे छः। लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का एक बटे छः से कम मत प्राप्त होता है। तो ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड हैं और फ्रेंड्स हर एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स एक एक क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के बैठक के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतराल नहीं होना चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन बी छः माह का। लोकसभा के बैठक के दो सत्रों के बीच फ्रेंड्स अधिकतम छः माह का अंतराल नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? आंसर है ऑप्शन सी 1976। 1976 से फ्रेंड्स भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है?
सही आंसर है ऑप्शन बी, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान। लोकसभा का कार्यकाल फ्रेंड्स पाँच वर्ष से अधिक राष्ट्रीय आपातकाल की अवस्था अवस्था में बढ़ाया जा सकता है। फ्रेंड्स मैं आपको एक मैं बता दूं कि हमारा करंट अफेयर का चैनल लॉन्च हो चुका है। हमारे करंट अफेयर चैनल का नाम है friends current affairs by Ravi. अगर फ्रेंड्स आप किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी कर रहे हो फ्रेंड्स, ये चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा। डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है, डिटेल वाला पीडीएफ दिया जाता है। और फ्रेंड्स मेरा एक और जी gk का चैनल है जिसका नाम है रवि gk जीएस, इसे भी फ्रेंड्स आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स हमारा ब्लॉग चैनल भी है जिसका नाम है Ravi X Y Z craze, इसे भी फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Ravi X Y Z craze, मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, लोकसभा में कोरम, जिसे कि हम गणपूर्ति भी बोलते हैं, पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? सही आंसर है ऑप्शन ए, कुल सदस्यों का एक बटे दस भाग। लोकसभा में फ्रेंड्स कोरम यानी गणपूर्ति पूरा करने के लिए कम से कम कुल सदस्यों का एक बटे दस सदस्य होने जरूरी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? सही आंसर है ऑप्शन सी, पाँच वर्षों का होता है लोकसभा का कार्यकाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से कितने निर्वाचित सदस्य लोकसभा में आते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, सात। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली से फ्रेंड्स सात निर्वाचित सदस्य लोकसभा में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक लोकसभा सदस्य किस राज्य से आते हैं? सही आंसर है ऑप्शन डी, महाराष्ट्र से। उत्तर प्रदेश के बाद फ्रेंड्स सबसे अधिक लोकसभा सदस्य आते हैं महाराष्ट्र राज्य से, यह आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं? सही आंसर है ऑप्शन सी, साढ़े सात लाख। साढ़े सात लाख जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं लोकसभा में एक निर्वाचन क्षेत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? सही आंसर है ऑप्शन ए, 543। लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या है 543। एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, उस दल के पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? सही आंसर है ऑप्शन डी, 55। एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, उस दल के पास न्यूनतम 55 सांसद लोकसभा में होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई? सही आंसर है ऑप्शन डी, 13 मई उन्नीस सौ बावन को प्रथम लोकसभा की पहली बैठक हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य की संख्या कितनी होती है? सही आंसर है ऑप्शन डी, 50। लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य की संख्या होती है 50।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? सही आंसर है ऑप्शन सी लोकसभा के अध्यक्ष। यह कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है ऑप्शन सी पी ए संगमा जो थे फ्रेंड्स, ये प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संसद की लोक समिति के अध्यक्ष को कौन नियुक्ति करता है? सही आंसर है ऑप्शन ए लोकसभा अध्यक्ष। भारतीय संसद की लोक समिति के अध्यक्ष को लोकसभा अध्यक्ष नियुक्त करते हैं। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं फ्रेंड्स हम इस वीडियो का, संसद के किस सदन को लोकसभा कहते हैं? सही आंसर इसका ऑप्शन बी निचला सदन। संसद का जो फ्रेंड्स निचला सदन होता है उसे हम लोकसभा कहते हैं। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 78 क्वेश्चन करवाए। उसके बाद फ्रेंड्स अब इस वीडियो का सबसे बेहतरीन पार्ट है रिवीजन। मतलब जितने भी क्वेश्चन फ्रेंड्स मैंने आपको अभी करवाए हैं फटाफट से मैं आपको रिवाइज करवा देता हूँ ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएँ और याद भी हो जाएँ। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ कि जल्दी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है रवि जी के जी एस के नाम से। तो फ्रेंड्स ये बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, यहाँ से फ्रेंड्स आप ये बुक ले सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा के बारे में बताया गया है? सही आंसर है अनुच्छेद इक्यासी। नेक्स्ट क्वेश्चन, धन विधेयक को केवल कहां पेश किया जा सकता है? आंसर है लोकसभा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विधेयक को धन विधेयक कौन घोषित कर सकता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक के बारे में बताया गया है? आंसर है अनुच्छेद 110। लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देता है? आंसर है लोकसभा उपाध्यक्ष को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष का चयन कौन करता है? आंसर है लोकसभा के सदस्य। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं रिवीजन का, लोकसभा सदस्य बनने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए? आंसर है न्यूनतम आयु 25 वर्ष, भारतीय नागरिक होना चाहिए, किसी भी लाभ के पद पर ना हो और मानसिक तौर पर वो ठीक हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में किसी विधेयक को धन विधेयक कौन घोषित कर सकता है? आंसर है लोकसभा उपाध्यक्ष। संविधान के संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा में आरक्षण से संबंधित है? आंसर है अनुच्छेद 330। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का अन्य नाम क्या है? आंसर है लोकप्रिय सदन, और फ्रेंड्स निम्न सदन भी होता है और अस्थायी सदन भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान लोकसभा के कार्यकाल को एक बार में कितने वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है? आंसर है एक वर्ष के लिए। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्ष से बढ़ाकर कितना कर दिया गया था? आंसर है छह वर्ष। चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष से घटाकर कितना कर दिया गया? आंसर है पांच वर्ष।
धन विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने दिनों के लिए रोक सकता है? आंसर है चौदह दिन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा सदन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित सदस्य निर्वाचित सदन है? आंसर है लोकसभा। कौन सा सदन भारत में जनता का प्रतिनिधित्व करता है? आंसर है लोकसभा। वर्तमान में लोकसभा के कितने सदस्यों को राज्य की जनता सीधे निर्वाचित करती है? आंसर है 530। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? आंसर है पाँच सौ बावन। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात राज्यों की हुई थी, इसलिए 530 इसका आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में वर्तमान सदस्य की संख्या कितनी है? आंसर है 545। किस संविधान संशोधन द्वारा लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कर दी गई? आंसर है इकतीसवां संविधान संशोधन। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद बयासी के अनुसार लोकसभा की सीटों का राज्यों के मध्य आवंटन किस वर्ष की जनगणना के आधार पर है? आंसर है 1971। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन सन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? आंसर है 2026 तक। लोकसभा को किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? आंसर है राष्ट्रपति के द्वारा, लेकिन प्रधानमंत्री की सलाह पर। लोकसभा में दो एंग्लो भारतीय सदस्य को कौन मनोनीत करता है? आंसर है राष्ट्रपति करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, किस अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति एंग्लो भारतीय समुदाय को प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए अधिक से अधिक दो सदस्य मनोनीत कर सकता है? आंसर है अनुच्छेद 331। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक गुड न्यूज़ देना चाहता हूं कि जल्दी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो फ्रेंड्स, हमारी बुक का नाम होगा रवि gk. अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ये बुक आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगा। और फ्रेंड्स, हमारी बुक में जितने भी क्वेश्चन अब तक एग्जाम में पूछे गए हैं, इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, सभी फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे हमारी बुक में। फ्रेंड्स, अगर आपने ये बुक खरीदना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या अमेजोन या फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किसी व्यक्ति की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? आंसर है 25 वर्ष। एक वर्ष में लोकसभा के कम से कम कितने सत्र होने चाहिए? आंसर है दो। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? आंसर है लद्दाख। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? आंसर है गणेश वासुदेव मावलंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, प्रथम लोकसभा की अवधि क्या थी? आंसर है 13 मई उन्नीस सौ बावन से लेकर 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक। किस राज्य की लोकसभा व राज्यसभा के सर्वाधिक सीटें हैं? आंसर है उत्तर प्रदेश।
नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद के किस सदन के सभी सदस्यों का निर्वाचन जनता द्वारा किया जाता है? आंसर है लोकसभा। लोकसभा का सचिवालय किसके नियंत्रण में होता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे जिनके विरुद्ध लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? आंसर है जीवी मावलंकर। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? आंसर है मीरा कुमार। मूल संविधान में लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी निर्धारित की गई थी? आंसर है 500। काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। फ्रेंड जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे ये लोकसभा से, मैंने सारे क्वेश्चन इस वीडियो में कवर कर दिए हैं। पिछले भी फ्रेंड्स जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन फ्रेंड्स आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ लोकसभा से। नेक्स्ट क्वेश्चन, इकतीसवें संविधान संशोधन 1973 के द्वारा लोकसभा सदस्यों की संख्या 525 से कितनी कर दी गई? आंसर है 545। सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव कहाँ लाया जाता है? आंसर है लोकसभा में। मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? आंसर है लोकसभा। लोकसभा चुनाव किस पद्धति से कराया जाता है? आंसर है प्रत्यक्ष मतदान के द्वारा। लोकसभा में किस आधार पर सीटें आवंटित की जाती है? आंसर है राज्यों की जनसंख्या के आधार पर। किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष को। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा का नेता कौन होता है? आंसर है प्रधानमंत्री। भारत के लोकसभा अध्यक्ष किस देश के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह होते हैं? आंसर है इंग्लैंड। किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है? आंसर है बलराम जाखड़। लोकसभा के सदस्यों की नियोक्ता से संबंधित प्रश्नों का निर्णय कौन करता है? आंसर है लोकसभा के अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का। अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष को क्या कहा जाता है? आंसर है प्रोटेम स्पीकर। प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति कौन करता है? आंसर है राष्ट्रपति करते हैं। कितने दिनों तक अनुपस्थित रहने पर लोकसभा के सदस्यों की सदस्यता समाप्त हो जाती है? आंसर है दो महीने। लोकसभा का अस्थायी सदस्य कौन नियुक्त करता है? आंसर है राष्ट्रपति करते हैं। निर्णायक मत देने का अधिकार किसे है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष को। भारत में प्रथम लोकसभा का गठन कब किया गया? आंसर है 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार कब किया गया था? आंसर है 1972 में। संविधान का कौन सा अनुच्छेद लोकसभा के अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष की नियुक्ति का प्रावधान करता है? आंसर है अनुच्छेद तिरानवे। लोकसभा में राज्यों के निर्वाचन क्षेत्रों से अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? आंसर है 530। लोकसभा में संघीय क्षेत्रों से अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं? आंसर है 20। वर्तमान में 28 राज्यों से कितने सदस्य लोकसभा में निर्वाचित हैं? आंसर है 524।
वर्तमान में आठ केंद्र शासित प्रदेश से कितने लोकसभा में निर्वाचित हैं? आंसर है उन्नीस सदस्य। अगला क्वेश्चन कर रहे हैं रिवीजन का। कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के सर्वाधिक प्रतिनिधि निर्वाचित करता है? आंसर है मध्य प्रदेश। लोकसभा या विधानसभा के निर्वाचन में एक उम्मीदवार अपनी जमानत की राशि खो देगा अगर उसे कुल वैध मतों का डैश से कम मत प्राप्त हो। आंसर है एक बटा छः। लोकसभा के बैठक के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितने समय का अंतराल नहीं होना चाहिए? आंसर है छह माह का। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन का। किस वर्ष से भूतपूर्व संसद सदस्यों के लिए पेंशन की व्यवस्था लागू की गई? आंसर है उन्नीस सौ छिहत्तर। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? आंसर है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान। लोकसभा में कोरम, जिसे कि हम गणपूर्ति भी बोलते हैं, पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? आंसर है कुल सदस्यों का एक बटे दस भाग। लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? आंसर है पाँच वर्षों का। केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली में कितने निर्वाचित सदस्य लोकसभा में आते हैं? आंसर है सात। उत्तर प्रदेश के बाद सबसे अधिक लोकसभा सदस्य किस राज्य से आते हैं? आंसर है महाराष्ट्र। लोकसभा में एक निर्वाचन क्षेत्र कम से कम कितनी जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं? आंसर है साढ़े सात लाख। लोकसभा के लिए वर्तमान में निर्वाचित किए जाने वाले सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी है? आंसर है पाँच सौ तैंतालीस। एक दल लोकसभा में विपक्षी दल होने का दावा करता है, उस दल के पास न्यूनतम कितने सांसद लोकसभा में होने चाहिए? आंसर है पचपन। प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई? आंसर है तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। लोकसभा में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य की संख्या कितनी होती है? आंसर है पचास। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन करते हैं रिवीजन का। प्रथम जनजातीय लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? आंसर है पी ए संगमा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स, कम से कम दस फ्रेंड के साथ शेयर भी जरूर करिएगा। भारतीय संसद की लोक समिति के अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? आंसर है लोकसभा अध्यक्ष। आखिरी क्वेश्चन कर रहे हैं हम रिवीजन का। संसद के किस सदन को लोकसभा कहते हैं? आंसर है संसद का जो निचला सदन होता है उसे लोकसभा कहते हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 78 क्वेश्चन करवाए डिटेल में। उसके बाद फ्रेंड्स मैंने आपको सभी क्वेश्चन का रिवीजन भी करवा दिया ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन इसी वीडियो में अच्छे से समझ में आ जाएँ और याद भी हो जाएँ। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा फ्रेंड्स। और मैं कोई गुड न्यूज़ दे देता हूँ कि जल्दी फ्रेंड्स हमारी बुक लॉन्च होने वाली है। अगर आप किसी भी एग्जाम की फ्रेंड्स प्रिपरेशन कर रहे हो तो फ्रेंड्स ये जो बुक है फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहेगी आपके लिए। हमारी बुक का जो फ्रेंड्स नाम होगा वो रवि gk के नाम से होगा। लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्रेंड्स, जब भी लॉन्च हो जाएगी बुक। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, टॉप मतलब कि सब्जेक्ट वाइज भी हमारी बुक लॉन्च होने वाली है, मतलब Polity की, Geography की, साइंस की, History की। तो फ्रेंड्स ये बुक भी काफ़ी ज़्यादा आपके लिए यूजफुल रहेगी। फ्रेंड्स हमारा करंट अफेयर का चैनल भी लॉन्च हो चुका है। हमारे करंट अफेयर चैनल का नाम है करंट अफेयर्स बाय रवि। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं current affairs by Ravi. Link friends video के डिस्क्रिप्शन में है। सुबह डेली फ्रेंड्स वीडियो आती है सुबह चार बजे और डिटेल वाला पीडीएफ भी दिया जाता है। और फ्रेंड्स हमारा एक और चैनल है gk का, जिसका नाम है Ravi GK GS, Ravi GK GS. Friends हमारा एक ब्लॉग चैनल भी है जिसका नाम है Ravi X Y Z craze. Friends इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स सभी का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.